तो कोज़दर्मी होगी अपनी, जब तक हम अपनी गोद नहीं करेंगे, कुछ भी समाधान नहीं हो सकता इस दियुका। इनी वासनाओं पे अंदर भर्मिच होते चले जाएंगे, पैदा होगे नश्ट होगे, फिर आएंगे फिर चले जाएंगे, फिर चटर में चड़ जाएंगे फिर तोड़ दिया जाएगा, नहीं तूट पाएगा ये तुरवसी का बदन, तो आप कोज समय की कोज़ करनी है, जब तक समय की कोज़ नहीं होगी, दूसरे दत्तों की कोज़ करने का कोई भी लाब नहीं हो पाएगा, किसी की देवी देवता से हमें लाब नहीं हो पाएगा, क्योंकि जिसको आतम लाब नहीं हो सकता, जिसको आतम घ्यान नहीं हो सकता, उसके लिए सब देवी देवता न अगर प्राप्ति करनी है तो समय की करो लेकिन आप उस सागर के अंदर समाय के हो वो परमातमाप के बाहर भी है और अंदर भी है सागर का तो किनारा होता है नदी का भी किनारा होता है पिस्वी के भी किनारे हैं क्या नो गोर मनाजी के लिए है आसमान का भी अग दायरह है अपना, पतेज वस्तु का अपना दायरह है, लेकिन उस प्रमात्मा वो अनात्रीस दायरे से प्रेख है, गाल महागाल से भी प्रेख है, माया दीत है वो, वो ऐसा कोई सब्था नहीं कि एक दिव में आकर के वियादमान बुद रहे हैं, ऐसी कोई सब्था नहीं कि किसी भी जीव से बाहर हो, अंदर भी है और बाहर भी है, तो हम संदर के अंदर, सादर के अंदर इस तरह से छोगए, कि अनुमो ही नहीं हो पा रहा, परज जी नहीं पा रहे, समझ भी नहीं पा रहे, भरम है, भूर है, लेकिन मैं ये सोच नहीं पा रहा, कि आप खोज को रहेगे ?! यह इनी भी और अक जया सुब शबहू jetzt आप लोगों पोड़े लगता होगा कि यहूं कि क्या खोज़ हैती हम दो प्र्मानमा गोलरहणी हम दो श्री के सनू स्वास देव भर्वान को खोज़ रहे हम उस प्रंच जेतन सता को खोज रहे हैं, यह क्या कर रहे हैं, कि आज तक हमें यह भी नहीं मालूम कि किसको खोज रहे हैं। सागर एक भेकालिक को आप कह दिजिए कि आप खोज करो जल्डी, कि यह जल्ड कैसे पैदा होता है। जल्ड हाइ्ड्रोजन और ओपसीजन से प्रढ़ा होता है। अगर एक जल्ड की भूद की कोड़ हो जाए, एक जल्ड का दता मिह जाए, और जल्ड का तार्टाँ मिता चल जाए, और वो वेगैनिक ये कहे कि मैं साथों महासागरों पे जल्द को पहले देखुआ और उनको देखुआ कि क्या इसमें भी वही दताओ है जो एक बूंद के इंतरड़ है तो ये बढ़ा समय की बात होगी वो अपना समय भरवाद करने की बात होगी कि जल्डाल ultड़वा जो सुद्डर है चाहो उद्डाटों ये विश कुण दोज उसी माध्यां से तैयार क्या होगा उसी कानन से प्राफ्ट होगा ज्तो इसी परकार से आप के अंदर भी वही परवातमा हैं जिसके आप खुज रहेंगेगे जिस प्रतार से एक गूंद के अंदर भी वही जल है और सागर के अंदर भी वही जल है उसी प्रतार से आपकी आत्मा के अंदर भी वही ताकत है और उस परमात्मा के अंदर भी वही ताकत है अगर आपने इसे रताव को जान लिया जो आपके आतम रुकम में विरा जमान है तो आपको परमात्मा को जानने कि आउसका नहीं रहेगी पारण है क्योंकि ये भी वही बूंद है जो सागर से आई है और उसी सागर में समझ आई है उसी का एक अंस है को आप विरेह पईता करो अगर लिरेह मेंने पेडा कर पा रहे हैं झाई भॉशन नहीं कर पा रहे है ध्यान भी सिर्छान भी नहीं हो पा रहा तो गुचाल पैदा करो सवाल खड़े करो जिसने जर्शा सवाल कर सकते को इतने सवाल करो मैं आज सवाल अलोगने के लिए नहीं कहूँगा, इस मुती के अपर अंकुस लगाने के लिए नहीं कहूँगा, खौज करने के लिए कहूँगा, जितनी जादा खौज आपकर पाओगे, जितनी गहराई में आप उदर पाओगे, जब तक सवाल पेदा नहीं होगे, जब तक जब तक लगाव पैदा नहीं होगा, लगन पैदा नहीं होगी, जब तक इच्छा दागरत नहीं होगी, जब तक हम उस परमातमा के विशह में नहीं सोच पाएंगे, तो स्वाल कहां से कड़े हो पाएंगे? अथि में खरमातमा होगा, चले तो थे हम उस परमातमा कियों है हर समय बजन करने की कोशिश करते रहती है, ध्यान करने की कोशिश कर ते रहती है, लगे रहती है, नहीं बड़ा सरिय होता है एक एक दि़्यों पोओने है, जब व refers, यह यह तो छोच आ तो छोड़ देता है, और माया के अंदर खुने लगता है भजर में भी कहीं के कहीं अपना स्वार को भुने लगता है जिहान में भी अपना स्वार को भुतने लगता है पुर वोस इसान को ये तिखाना चाहता है कि परमातमा बेरे भूठी के अंदर उसको मिझे पगड़ लगता है ब्रस्ते लिये होता है। नहीं इसको कोई पकड़ सकता है, नहीं कोई पकड़ पाया है। नहीं कोई पकड़ पाया है। यह तो हमारा इंकार है जो हमें वर्मित करने चला है। जितने भी स्वाह पैदा हो सकते हम उतने स्वाह पैदा कोई। वो फोज उत्रों उत्रों के उत्तर है। जितने परशनों के समादामान होते चले जाएंगे, जितनों के उतराते चले जाएंगे, उतने परसंट समाप होते चले जाएंगे। और शबूश को स्व॑ते चले जाएंगे, जितनी संचुष्की होती चले जाएगी, जितनी जञाध्या की होती चले जाएगी, और भौज करौ समय की नहें अगारन आत्मा की जोश के विशे में नहीं पुलूँआए, क्योंकि ये विशे घ्यान का जै आत्मा का जैतना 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 का जैत सब फुद सब पराप्त हो जाता है और जब तक इस भूंद को नहीं जाना तो सागर को आप कैसे जान काओंगे। आप इस भूंद को जानने की कोशिस करें इस आत्मा को जानने की कोशिस करें। जब आप इस आत्मा को जानने लेगे तो प्रम्चेतन सत्ता को अपने आप यादिर हो जाएगी। आपने आप इपराप्त होते चली जाएगी। क्योंकि इसके अंदर और उसके अंदर घेज नहीं है। आप समय की खोज परो। चाहे ध्यान से हो, चाहे स्वाल से हो, चाहे तरक से हो, चाहे ज्यान से हो, चाहे नाम से हो, चाहे भाक्ती से हो, चाहे प्रेम से हो, कारत पेदा करो किसी वितरे से। जब तक कारण नहीं होगा कारिय नहीं हो पाएगा। कर दो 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 कर झाल करना है कर दो कर दो कर दो दो हुआ है और समय को जिसने दाद लिया, उसने सब कुछ अपा लिया, उसका चकर अपने आप हिटूंत जाएगा, वो इस अंसार को देख देख करके असने लगेगा, कि बड़ा असरिय होता है। मसलिजद के अंदर रहे करके भी प्यासी होती है, तो बड़ा असरिय होता है। तो आप के अंदर और बाहर प्रमात्मा होते हुए भी आप उसको नहीं जानका रहे है। मन्लोग विक्षेप और आवरन के ये जो पड़दे पड़े हुए हैं, बीच के अंदर है। ये भ्रम है इसको तोड़ देना होगा। तब हमें जागर की होगी। पहेंकार को भुला देना होगा। एक दूसरे को जानने की कोर्सिस की बजाए हम अपनी स्वें की कमियों को दूर करते चले जाएं। उसे बड़ा अतम लाव होगा। क्योंकि हम जितनी दूसरों की कमियों को पोज करते चले जाएंगे, शायद उतनी कमियां हमारे अंदर उसे भी ज्यादा है। अम अपनी कमियों को तो नहीं किनपा रहे ह। क्यों? क्योंकि हमारा जो एंकार है वो हमें सब्साई स्विकार करने से बार-बार रोगता रहता है। मैं उस जीव को बड़ भागी मानता हूं और बड़ा स्रेष्ट मानता हूं। जो अपनी गल्ती स्विकार करके और आदर ने का प्रण देता है। यह कोई छोटा हमती काम नहीं है। बहुत बड़ा कारी है। क्योंकि जीवन में कभी गल्ती नहीं हो और यह बहुती स्रेष्ट बात है। और आप लोगों की दो दूर है हम को समय की भी कमी कोजते रहते हैं। कि हमारे अंदर ही कोई ऐसा विक्सेफ पैदाना हो जाए। यह उस परम्चत चेतन सत्ता के कहने के बाद जूद भी। उसके यह कहने के बाद भी अग्जोग भी कुछ से। तोगर वो मेरे आदेश से होगा। तो मेरे कटकुदली हो मेरी। जिस तरह से हम सलाएंगे उसी तरह से चल से चली जाओगी। उसके हिस इस हादेश के बाद भी फिर भी मैं कोजता रहता है। क्यों? क्योंकि हमें फिर भी बोसुस करते रहना चाहिए। फिर भी लगन रहने चाहिए। ताकि मैं अपने गुरू को भोका नहीं देना चाहता तो अभी भी किसी भी शिकायद का। आज अत्र पर हमने उसको कोई भोका नहीं दिया। यह और बात है कि जो उसकी इच्छा हुई उसका आदेश का फालन करते चलेगे। यह ओर बात है कि मैंने उसके आदेश के वारे में भी एक बात को सोचना पड़ा मुझे भी कि क्या यह भी गुरू का लिया आदेश नहीं करते हैं? कहीं मुझे भर्मिन तो नहीं करतेगा, कहीं मुझे पतवरिश तो नहीं करतेगा। लेकिन हमने जब त्रहका गजा के खोजा, जब सोचा, विचार किया और एक बार नहीं, आप लोगों के भीच ही ऐसे जीव बैठे होंगे जिनको यादेशारे होंगे. क्योंकि हो सकता है मैं एक कभी-कभी को मैं ऐसा भी करता हूं, समय पर ही परूसा नहीं कर पाता हूं. कि आप ये जो अधेश दोगे उसी का पालन होगा. और आपके अधेशे कुस भी बाहर देगी कोगा. क्यों? क्योंकि वो सदा से है, वो गूत भाषिशेव और वरतमान को जाने वाला है, ती लो कर उक मालो को जाने वाला है. क्योंकि जब उसका आदेश आता है तो हमें बिना सोचे समझें पाले उतर देना तर तो उसके आदेश आने के बाद भी, आदेश आने के बाद भी, देक कदर ऐसा हमें उटाना पड़ा. मुझे भी सोचने का विचारा करना पर लेकिन, भूबधी गैराई उतर दे हुए, एक लाख बार विचार किया होगा, नहीं चाहते हुए भी, काम ने उसके आदेश का पादन किया है। तो मेरे जो जहां तर्भूती कारिये करती है, आप लोगों उसे आदल तक ऐसा पूर स्वाल नहीं खड़ा हुआ हो, जहां पर इतने गहराई तक भूचार करना पड़ा हुए। जहां धरम और ऐधरम का लियने लेना बचकड़ीन हो गया हुए। यह धरम है यह धरम है। यह सत्य है यह सत्य है। मेरे हिसाब से आपकी जिनुन वहारत कभी नहीं आया हुए। लेकिन हमने फ़क फ़क पर परिक्षा दीन है तो बार-बार परा अधना किये उस परामपिता परमेशुरसे हे परामपिता, हे अनत, हे भूदेव आप इन छोटे छोटे जियों की परिक्षा मतलब यह नहीं दे पाए है मैं भी इसे काबिल नहीं हूँ कि आपकी परिक्षय में शबल होता हूं। यह परम्पिता आपके आदेश काहि मालन कर सकता हूं। वाकी तो आपकी इच्छा है। तो जब दिरने तोला गया, जब सोचा गया, जब विचार हुआ, कि दो भी, जब से जब विचार हुई। बहुत से लोग औरमित हुए। शाय्द उस समय कुई भी जीवथा नहीं हुमारे साथ। लेकिन जिस दिरनो वा सकत्री स्विकार हुई। क्योंकि इसमें मेरा स्वार्त होता, उसका अदेश कापादर नह होता। तो सब कुछ से बराद होता सरा रहा होता ने सक्टी होती ने तेज होता ने ज्यान होता ने प्रमादमा होता लेकिन उसके आदेख के कारण उस सत्य के कारण उसे धर्म के मारद के कारण और उसे तपच्य के कारण उसे द्याग के कारण और उस विजार के कारण साइद उस परवपिता परवेशोर ने उस दादा ने इतनी ताकत शोप दी कि मैं भी नहीं सोच पारा रहा हूं। मैं ही नहीं समझ पारहा हूं कि उसे परमातमा ने क्यार दिया है। क्योंकि उसे दादा ने इतनी बेड़ किये, साइद आप उस लोग जानते हो यह विए पुराप ने अनुगाओ भी किया होगा। जो बोगी नहीं कर पारहा। जहां तक साइस हो तो उसके बंद हो जाता है। जहां साइस का विचार खतम हो जाता है। वहां आजयतन की एक दरिश्टी उसे परमातमा ने इतनी तादा दी है। उसकी कहपा इतनी हुई। जो आप सब रोकों के उपर बढ़श रहें। यह तो सिर्वात है। उस तादल का अंदाल सु आपको लगता चालाता है। जर्वात आपको साइद नहीं ये परमातमां से घरात ना कहूंगा कि आपको इस परकार इतरिक्सेय सेलेगे जुजरना पड़े। आपको इसे प्राइब